hello student, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग स्टूडेंट अच्छे होंगे और अपनी बोर्ड की तैयारी आप लोग अच्छे से कर रहे होंगे। स्टूडेंट, आज का ये video class 12 इतिहास के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस video में आपका हम 10 नंबर पक्का कर देंगे। आज की इस video को देखने के बाद में आपका 10 नंबर बिल्कुल पक्का होने वाला है। तो video को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हमने ऐतिहासिक तिथियों को बताया है जो आपकी बोर्ड परीक्षा में 10 नंबर का पूछा जाता है। तो स्टार्ट करते हैं video आज। तो देखिए देखिए बोर्ड एग्जाम में प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं उसी आधार पर आपको एग्जामिनर आपको 10 नंबर देता है। तो देखिए प्रश्नोत्तर नंबर जो आपका 25 है कि निम्नलिखित में से क्या है, निम्नलिखित ऐतिहासिक तिथियों से संबंधित घटनाओं का उल्लेख कीजिए। तो ये जितने भी दिए हुए इनमें से कितने कितने ऐसे, जैसे पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में क्या हुआ था, कौन सी घटना घटी थी या इस दिन क्या हुआ था, इसके बारे में बताना है। तो इतिहास के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 10 नंबर का ये आपका पूछा जाता है। इससे पहले आपका 26 नंबर प्रश्न में दिया हुआ है कि भारत के रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित चिन्हों द्वारा दर्शाइए, तो इसका भी हमने video बनाया हुआ है। यदि आपने वो video नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर आप वहां से भी वो video देख सकते हैं। तो आज की इस video में हम आपको निम्नलिखित घटनाओं या जो उसके ऐतिहासिक तिथियां इसके बारे में आज की इस video में हम बताएंगे। तो देखिए video को आप लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं करें तो लाइक कर दीजिए पहली बात पर। सबसे पहला जो हमारा तिथि है जो इंपॉर्टेंट है और जो आने की चांसेस है काफ़ी बोर्ड एग्जाम में, वही हम आपको इस video में बताएंगे। तो देखिए 1235 ईस्वी में क्या हुआ, इल्तुतमिश ने भिलसा को जीता 1235 में। एनसीईआरटी जैसे प्रश्न लिया गया है, 2020 और 22 में प्रश्न ये पूछा गया था। तो 1235 में कौन सी घटना घटी आप देख सकते हैं। उसके बाद में देखिए दूसरा जो हमारा है पंद्रह और 1545 ईस्वी में शेरखा, क्या है, शेरखा के कलिंजर पर विजय और मृत्यु, ये आपको याद रखना है। 2020 में ये प्रश्न पूछा गया था। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है और ऐतिहासिक तिथियां हैं जितने और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद देखिए तीसरा क्या है, 1551 ईस्वी में, जो 1551 ईस्वी में ये यहाँ पर क्या हुआ था, कौन सी ऐतिहासिक घटना घटी। तो देखिए खान खाना क्या है, खान खाना पर अकबर की विजय, जो खान खाना एक साम्राज्य है वहाँ पर अकबर जी की विजय हुई थी 2020 में, ये आपको याद रखना है। पन-, ये सारी जो इंपॉर्टेंट जो आपका ये तिथि है, ये 10 प्रश्न पूछे जाते हैं। ये इसी प्रकार से आपका पूछ लिया जाएगा, बस आपको इसी प्रकार से लिखना रहेगा बोर्ड एग्जाम में। एक एक नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, बस आपको लिखना है कि इस दिन कौन सा घटना घटा या इस दिन कौन सा पर्व था या कौन सा, कौन सा फेस्टिवल था, पूरी जानकारी आपको देनी रहेगी। देखिए क्या है, चौथा है आपका 2500 ईसा पूर्व में क्या है, जो 2500 ईसा पूर्व है इसमें आपका हड़प्पा सभ्यता आया, ये आपको याद रखना है। 2500 यानी बहुत लास्ट में बीत चुका है 2500 इसमें। उसके बाद में देखिए पांचवा क्या है, दस मई अट्ठारह सौ सत्तावन में, दस मई अट्ठारह सौ सत्तावन में मेरठ में सैनिक विद्रोह, जो मेरठ है, मेरठ में ही सैनिक विद्रोह शुरू हुआ और 2020 और 22 में ये प्रश्न पूछा गया। एनसीईआरटी का है सारा प्रश्न, आप देख सकते हैं। छः नंबर देखिए, 500 ईसा पूर्व, यानी ये बहुत घटते नीचे चले जाएंगे, 1000 ईसा पूर्व या 500 ईसा पूर्व, फिर उसके बाद में जैसे जो घटना घटी उसी के आधार पर सारा सन पूछा जाएगा। बस इसके आगे ये आपको पहचानना रहेगा कि किस सन में ये क्या हुआ था। जैसे यहाँ पर 10 मई अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में सैनिक विद्रोह हुआ, ये आपका प्रश्न था, मालूम था आपको, एक नंबर दे दिया जाएगा। तो ऐतिहासिक तिथि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये जो प्रश्न होते हैं आपका दस दस नंबर का, ये बोनस के तौर पर होता है, तो आप इसको तैयार कर लीजिए। उसके बाद देखिए छठवां नंबर क्या है, पाँच सौ ईसा पूर्व में पाणिनि की अष्टाध्यायी की क्या है, जो पाणिनि की अष्टाध्यायी संस्कृत व्याकरण हुआ इसका। सातवां आपका सोलह सौ छाछठ ईस्वी में, जो सोलह सौ छाछठ है, शिवाजी और उनका पुत्र संभाजी, क्या है, शिवाजी और जो उनका पुत्र है संभाजी मई सोलह सौ छाछठ ईस्वी में आगरा पहुंचे। ये आपको याद रखना, जो शिवाजी महाराज हैं उनका जो पुत्र है संभाजी, उनके सोलह सौ छाछठ ईस्वी में क्या है, आगरा पहुंचे। ये आपको याद रखना है। 2020 और 22 में प्रश्न पूछा गया था। आठ नंबर देखिए क्या है, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा है, तो भैया अपने यहाँ तो होता है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश आज़ाद हुआ, लेकिन जो पाकिस्तान में देश आज़ाद हुआ, सारा प्रश्न पूछा जाता है, आपके बुक से ही सारा प्रश्न पूछे जाएंगे। नाइन्थ नंबर क्या है देखिए, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में क्या हुआ था, कौन सी घटना घटी थी, तो देखिए मोहम्मद क्या है, कौन सी घटना घटी थी या ऐतिहासिक तिथि क्या थी, काफ़ी सारा क्वेश्चन रहेगा। तो जो भी बोर्ड एग्जाम में इस बार आने के चांसेस है, जो आ सकते हैं, वही हम प्रश्न लेकर आएंगे। तो देखिए मोहम्मद तुगलक क्या है, मोहम्मद तुगलक के काल में सिंध में अंतिम विद्रोह हुआ। जो मुगलक तुगलक हैं इनके जो काल में सिंध में अंतिम विद्रोह हुआ, ये एनसीईआरटी का प्रश्न है और 2020 में पूछा भी गया था, ये आपको याद रखना है। जितने भी मैं प्रश्न बता रहा हूँ, जितने भी हमने यहाँ पर ऐतिहासिक तिथि के बारे में बताया है, आपसे रिक्वेस्ट है कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, सारे क्वेश्चन को नोट कर लीजिए ऐतिहासिक तिथि को। और आपने यदि विद्या क्वेश्चन बैंक लिया होगा तो आपके विद्या क्वेश्चन बैंक के पीछे भी दिए होते हैं ऐतिहासिक तिथि, तो आप जाएंगे उन सभी प्रश्नों को भी सारे पढ़ लीजिए, क्योंकि दस नंबर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है सारे तैयार कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं अगला क्या है। देखिए अब हमारा दस नंबर का आ जाता है, देखिए क्या है दस नंबर, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्या है, जो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ये क्या हुआ था, तो देखिए इंग्लिश क्या है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी, जो बंगाल की दीवानी प्राप्त की अवधि, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी प्राप्त की अवधि से संधि सत्रह सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई, या इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल की दीवानी प्राप्त की अवधि से संधि प्राप्त की। ग्यारह नंबर है उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में क्या हुआ था ये देखिए, जॉन मार्शल और अल्फ्रेड फूसे, जो जॉन मार्शल है अल्फ्रेड फूसे की द मॉन्यूमेंट्स, क्या है, the monuments of Sanchi, bracket में आपका है, ये आपको याद रखना है, पुस्तक का प्रकाशन हुआ 1914 ईस्वी, ये आपको तिथि याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 12 नंबर क्वेश्चन में आठ हज-, अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार साल पहले मध्य पूर्व पाषाण काल आया, जो अस्सी हज़ार साल पहले है, क्या है, मध्य पूरा पाषाण काल, फिर नव पाषाण काल, ये आपको याद रखना है। 13 नंबर में देखिए क्या है, 1848 ईसा पूर्व में कौन सा घटना घटा या कौन सी तिथि थी, ये देखिए। डलहौजी गवर्नर जनरल बना, जो डलहौजी जी हैं गवर्नर जनरल बने, कहाँ, सतारा का विलय अंग्रेजी साम्राज्य में, सतारा का विलय क्या है, अंग्रेजी समाज में, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में देखिए क्या है, ये आपको याद रखना है। 14 नंबर में देखिए 1922 में, जो 1922 में जो ऐतिहासिक घटना घटा, देखिए 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ, ये आपको याद रखना है। ये आपका मैप में भी सारे प्रश्न पूछे जाएंगे कि वह स्थान दर्शाइए जहां पर चौरी चौरा कांड हुआ, क्या है, चौरी चौरा कांड हुआ, यह स्थान आपको इंडिया मैप दे दिया जाएगा, वहां पर आपको दर्शाना रहेगा, वो भी आपको 10 नंबर का बोर्ड एग्जाम में दे दिया जाता है, ये भी आपका 10 नंबर का। तो जो 100 मार्क्स का पूर्णांक होता है आपका, एस सी नंबर जो होता है, लिखित परीक्षा होता है, 20 नंबर आपको इसमें मैप से रिलेटेड और जो क्वेश्चन होता है इसका आंसर देना रहता है, ये आपको याद रखना है बोर्ड एग्जाम में। उसके बाद में देखिए 15 नंबर क्या है हमारा, लगभग 1500 से 1600 के बीच में क्या क्या हुआ, ये देखिए आपको 1500 से क्या है 1600 के जो बीच में कौन कौन सी घटना घटी या कौन कौन से ऐतिहासिक तिथि थे, ये आपको याद रखना है। तो देखिए पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर क्या है, जो पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर विजय 1510 ईस्वी में प्राप्त हुआ, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में 16 नंबर पर देखिए 1582 ईसा पूर्व में कौन सी घटना घटी थी, तो ये अकबर ने दीन, क्या है, अकबर ने दीन ए इलाही नामक नया धर्म चलाया। जो अकबर हैं वो अपना 1582 ईस्वी में अकबर ने दीन ए इलाही नामक जो है एक नया धर्म चलाया, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एन सी ई आर टी 2020 का ये प्रश्न है, ये आपको याद रखना है, पिछले साल आया भी था। 17 नंबर देखिए क्या है, जून अठारह सौ अट्ठावन में, जो जून है अठारह सौ अट्ठावन में युद्ध में रानी झांकी झांसी की जो मृत्यु हुई, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जून अठारह सौ अट्ठावन युद्ध में जो है रानी झांसी की मृत्यु हो गई थी, ये आपको पता होना चाहिए। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है और रिक्वेस्ट है इन सभी को आप नोट करती जाइएगा कॉपी पेन में। 18 नंबर देखिए क्या है, 1814 ईस्वी में इंडियन म्यूजियम, क्या है, इंडियन म्यूजियम कोलकाता की स्थापना हुई, ये आपको परि-, पता होना चाहिए। जो इंडियन म्यूजियम है कोलकाता की, इसकी स्थापना हुई कितने, 1814 ईस्वी में। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है और आपसे रिक्वेस्ट है इन सभी को आप तैयार कर लीजिएगा, तैयार करेंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके बोर्ड एग्जाम में आने के काफ़ी चांसेस हैं।
उसके बाद में देखिए क्या है, जो पंद्रह सौ सोलह, पंद्रह सौ सोलह सौ के बीच में काफ़ी कुछ युद्ध हुए, ये आपको याद रखना है। उन्नीस नंबर प्रश्न क्या है कि तीन सौ सत्ताईस और तीन सौ पच्चीस ईसा पूर्व में क्या हुआ, सिकंदर का आक्रमण हुआ। जो सिकंदर का आक्रमण है ये उन्नीस तीन सौ सत्ताईस से तीन सौ पच्चीस के बीच में हुआ, ये आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए बीस नंबर के हमारा पंद्रह सौ नवासी ईसा पूर्व में बाबर के संस्मरणों का क्या है, बाबरनामा के रूप में फारसी में अनुवाद हुआ। जो बाबर का, बाबर के संस्मरणों का बाबरनामा के रूप में फारसी में अनुवाद हुआ, ये आपको याद रखना है। तो बीस इसमें हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को शामिल किया था। यदि आप कहेंगे इसका पार्ट टू बनाने के लिए ये सारी जानकारी हम आपको दिए हैं इस वीडियो में, तो आप देख सकते हैं वीडियो को। और वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए और अच्छे से आप लोग तैयारी करते रहिए।